पहली बार मायावती के साथ भाई और भतीजे की अलग कुर्सी, पार्टी में नंबर दो पर कौन है? चंद्रशेखर से मुकाबले के लिए Akash Anand पर फोकस। नमस्कार, मैं संजय अंबेडकर, आप देख रहे हैं Bhimraaj Dastak चैनल। दरअसल आपको बता दें कि 2024 के लिए मायावती एक्शन में आ गई हैं। करीब एक साल बाद उन्होंने लखनऊ से बाहर निकलकर दिल्ली में बड़ी बैठक की। यहाँ देश भर से आए पदाधिकारियों से बात की, जीत का मंत्र दिया। पक्ष और विपक्ष यानी एनडीए बनाम पीडीए के बीच बसपा ने अकेले चुनाव लड़ने का फैसला किया है। वजह है कि दलित वोट बैंक पर मजबूत पकड़ है। आगे आपको बता दें कि भीम आर्मी चीफ चंद्रशेखर आजाद को हमले के बाद दलितों को सहानुभूति मिल रही है। चंद्रशेखर जब अस्पताल में भर्ती थे तो बड़ी संख्या में युवा हॉस्पिटल के बाहर खड़े थे। सियासी जानकार कहते हैं कि पश्चिमी यूपी में दलित वोट बैंक पर चंद्रशेखर आजाद की पकड़ धीरे धीरे मजबूत हो रही है। मायावती इस बात को समझ रही हैं, इसलिए दिल्ली में हुई बैठक में उन्होंने दो अहम संकेत दिए हैं। भाई आनंद और भतीजे Akash Anand की अलग कुर्सी क्यों, आइए जानते हैं। पहली बार मायावती के भाई आनंद और भतीजे Akash Anand की अलग कुर्सी लगाई गई। मायावती कार्यकर्ताओं के सामने बैठी थी, जबकि भाई और भतीजे दाहिने ओर लगी कुर्सी पर बैठे थे। मायावती के पॉइंट्स को national coordinator Akash Anand note करते नजर आए थे। सिर्फ यही नहीं, उन्होंने कुछ सुझाव भी दिए थे। मायावती ने पार्टी में नंबर एक, नंबर दो और नंबर तीन का मैसेज देने की कोशिश की है। यही कारण है कि उन्होंने बाकी पदाधिकारियों से अलग उनकी कुर्सी ही लगवाई। चंद्रशेखर के बढ़ते कद को देखते हुए मायावती ने दलित युवाओं को साधने के लिए आकाश को आगे किया है। पश्चिमी यूपी में चंद्रशेखर आजाद की पकड़ मजबूत हो रही है। वहीं बहुजन समाज पार्टी प्रमुख ने दलित समाज के युवाओं को यह साफ मैसेज देने का प्रयास किया है कि बहुजन समाज पार्टी में युवा नेता और पार्टी का ऑप्शन Akash Anand है, जो राष्ट्रीय स्तर पर पार्टी को लेकर काम कर रहे हैं। युवाओं को लेकर Akash Anand लगातार पार्टी में काम कर रहे हैं। यूपी की राजनीति के वरिष्ठ पत्रकार कहते हैं कि आमतौर पर मायावती अनुशासित पार्टी चलाने वाली नेता हैं। हालांकि जिस तरह से मायावती ने भाई और भतीजे के लिए कुर्सी लगवाई, उससे उन्होंने पार्टी में परिवार की मौजूदगी का एहसास करा दिया है। साफ संदेश है कि पार्टी में परिवार के सदस्य दूसरे नंबर पर हैं। दिल्ली में दो दिन तक चली बैठक का लेखा जोखा तीन पॉइंट में आइए समझते हैं। यूपी में 2022 के चुनाव में बसपा को तगड़ा झटका लगा। पार्टी का वोट शेयर 22 परसेंट से घटकर 11 परसेंट पर आ गया था। इसलिए अब बसपा अपना खोया जनाधार पाने के लिए युवाओं को जोड़ेगी। सूत्रों के मुताबिक युवाओं की आइडियोलॉजी को मजबूत करने के लिए सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म Akash Anand की अगुवाई में पार्टी बनाएगी। मायावती ने बैठक में कहा कि आकाश की अगुवाई में पार्टी चार राज्यों में चुनाव लड़ेगी। उनके साथ राज्यसभा सांसद रामजी गौतम भी रहेंगे। राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और तेलंगाना ऐसे राज्य हैं जहां पिछले चुनाव में कुछ सीटें जीतकर बसपा अपनी उपस्थिति दर्ज कराती रही है।
साल 2018 में राजस्थान में छह, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में दो दो विधानसभा सीटें जीती थी। तेलंगाना में पिछली बार पार्टी ने कोई सीट नहीं जीती, मगर तीन परसेंट वोट मिले थे। पार्टी यहाँ दलित वोट बैंक के सहारे प्रदर्शन बेहतर करना चाह रही है। लोकसभा से पहले होने वाले चार राज्यों के विधानसभा चुनाव Akash Anand के लिए ट्रायल मैच की तरह होंगे। वहीं आपको आगे बताएँ तो लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर पार्टी यूपी में अकेले चुनाव लड़ेगी। पार्टी ने किसी अन्य के साथ गठबंधन से इनकार किया है। लोकसभा से पहले विपक्षी मोर्चे की बातें हो रही हैं। ऐसे में कोई भी पार्टी अपने सभी दरवाजे खुले रखना चाहती हैं। हालाँकि बहुजन समाज पार्टी का अगला कदम क्या होगा, उसमें इस साल चार राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव नतीजों की अहम भूमिका होगी।